आज मैं जा रही हूँ चावल का फारा बनाने। फारा बनाने के लिए मैंने करीब बड़े साइज़ से दो कटोरे चावल ले लिए हैं, चावल की आटा ले लिए हैं। ये मैं अदरक है, ये लहसुन है, ये सूखा मिर्च है, हरा मिर्च है और ये मेरा मटर है और ये मैंने गर्म पानी रख लिया आटा मलने के लिए और ये मेरा जो है कि धनिया पत्ती है और मैं इसका बनाऊँगी पेस्ट, हल्का सा पीस करके फिर मैं डालूँगी इसमें हरा मटर, उसको पीसूँगी। तो ये देखिए मैं इसमें डाल रही हूँ पिसी हुई जीरा पाउडर एक चम्मच करीब, मिक्सर में ही डाल दे रहे हैं। एक देखिए गरम मसाला थोड़ी सी डाल दे रहे हैं। लाल मिर्च और हरा मिर्च तो मैं डाली दी हूँ और इसी में मैं नमक डाल दे रही हूँ, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसको मैं पीस ले रही हूँ मिक्सर में। ये मैं पीस दी हूँ मिक्सर में, देखिए, जिसमें कि गरम मसाला थोड़ा सा था एक चम्मच, जीरा पाउडर था इसमें, लहसुन था, अदरक है और इसमें लाल मिर्च है, हरा मिर्च है एक पीस और मटर है। ये सब मैंने पीस दिया। अब मैं डाल रही हूँ इसमें धनिया की पत्ती। नमक भी हम डाल दिए हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और इसको मैं बनाऊंगी फारा। जी मुझे हाथ से काम करना अच्छा लगता है थोड़ा सा, मैं चम्मच उम्मच कम प्रयोग करती हूँ, तो इसीलिए आप लोग बुरा मत मानिएगा। तो इसमें मैं करीब आधा चम्मच नमक डाल दी हूँ। अब मैं डाल रही हूँ गरम पानी। इसमें गरम पानी से ही चावल का आटा आपको मसलना है। गरम पानी से ही चावल का आटा मसलने से फटता नहीं है और अच्छे से लोइयां बनती हैं और इसमें जो भी भरना रहता है भरा जाता है। देखिए तो ये देखिए, ये मैं ऐसे बना रही हूँ। ये मेरा चावल का आटा है, हाथ के सहारे से मैंने ऐसे ऐसे भर इसमें डाल दिया। छोटी छोटी लोइयां बना करके मैंने इतना ये सब बना दिया। देखिए ऐसे लेना है इसको इस तरह से और फिर ऐसे चौकी बेलन से लोग बनाते हैं, हमको तो आसान लगता है, मैं ऐसे ही बना लेती हूँ। देखिए कितना सही बन गया, ऐसे बड़ा सा बन गया। फिर मैं इसके अंदर ये मटेरियल को डाल दूँगी और ऐसे करके इसको बना दिया। देखिए कितना अच्छा बना। तो ये देखिए भगोने में मैंने गर्म पानी करने के लिए रख दिया था और ऊपर से मैंने ये जाली वाला प्लेट रख दिया था, जिसमें कि मैं इसमें ये पूरी तरीके से बना करके रख रही हूँ। अब ये हमारी बॉयल हो जाएगा। मैं इसको ऐसे ढक दे रही हूँ।
ढकने से इसकी भाप नहीं निकलती है, भाप इसकी इसी में रह जाती है और अच्छे से पक जाता है और बहुत अच्छा बनता है। आप लोग बना के खाइए। ये देखिए मेरा बन के तैयार हो गया। मैंने इसको बना लिया है। मैंने इसको नीचे भगोने में पानी डाला और ऊपर से जाली वाला मैंने बर्तन रख करके इसको बॉयल कर लिया। देखिए भाप लिया। ऐसे इसमें डालना है चाकू, जैसे पता चलेगा कि ये पक गया है या नहीं। पक गया है तो इसमें चिपक के ज़्यादा नहीं आएगा और नहीं पका है तो इसमें बहुत ज़्यादा चिपक जाता है। देखिए ये मेरा बन गया है और मैं कर रही हूँ इसको सर्व। देखिए आप लोग देखते रहिए। इसको मैं प्लेट में निकाल ले रही हूँ। ये मेरे हरा मटर की, ये देखिए फारा बन के तैयार हो गया। कितना अच्छा बना, देखिए कितना शानदार बना है। बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी है। मटर का सीज़न है, आप लोग बनाइए और खाइए, बहुत अच्छा है। चलो ये देखिए, ये मैं दिखा रही हूँ, देखिए कितना शानदार बना है। कोई इसमें मेहनत नहीं है, बहुत चटपट बनने वाली ये भोजन है। फटाक से बनाइए, फटाक से खाइए, बहुत अच्छा है ये।